जय हिंद दोस्तों, स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाला है bihar police constable result. कल जो आपका नोटिस जारी हुआ या वो सच में ऑफिशियल ट्वीट आया था। दोस्तों चलिए आपको ऑफिशियल नोटिस दिखाते हैं, उसमें क्लियर हो जाए गया है कि आपका जो रिजल्ट है वो कंफर्म हो चुका है। दोस्तों आप लोग जब रिजल्ट आएगा तो मिठाई ज़रूर खिलाइएगा और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइव जुड़िएगा रिजल्ट से पहले, क्योंकि दोस्तों आपका जो रिजल्ट जारी होगा उसमें आप लोग लाइव जुड़ जाइएगा, क्योंकि आपका ऑफिशियल नोटिस जारी हो गया। और दोस्तों बात करेंगे इस बार कटअप की। दोस्तों जो कटअप बताएंगे वही आपका नंबर वन कटअप होगा। दोस्तों जो इस बार का कटअप रहने वाला है जनरल का सत्तर रहने वाला है दोस्तों, सत्तर के आसपास रहने वाला है। और बाकी आप देख सकते हो E W S, E W S पैंसठ से सत्तर तक हो सकता है। दोस्तों जो आपका एग्जाम मार्च में कंडक्ट कराया गया था उसका रिजल्ट आज जारी होने की पूरी संभावना है। उसके पीछे बिहार पंचायत चुनाव कारण के आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। दोस्तों आप लोग रिजल्ट से पहले ज़्यादा से ज़्यादा लाइव जुड़िएगा, क्योंकि आपका रिजल्ट है जो लाइव चेकिंग किया जाएगा और आप लोग का सिलेक्शन होना तय है। उसके पीछे कारण दोस्तों फिफ्टी टू परसेंट स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है, इसलिए हम आपको गारंटी के साथ बोल रहे हैं अगर आपका सिक्सटी भी होगा ना, सिक्सटी भी आप किए होंगे तो आपका नॉर्मलाइजेशन के हो, होकर आपका सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव तक हो जा हो जाएगा। दोस्तों इस बार सिलेक्शन होना तय है लगभग, इसलिए बता रहे हैं दोस्तों कंफर्म के साथ, क्योंकि दोस्तों इस बार आप सभी को पता है कि कोविड के कारण अब जो रिजल्ट है वो ज़्यादा स्टूडेंट नहीं एग्जाम दे पाया था। जो आपका रिजल्ट भी आपका जारी होने वाला है पाँच बजे आज। दोस्तों चलिए आपको ले चलते हैं सी एस बी सी के वेबसाइट पर, जहां पर आपको क्लियर हो जाएगा कि रिजल्ट आज शाम पाँच बजे आएगा या नहीं। दोस्तों आपका physical date उठ के साथ जारी होगा, क्योंकि आपका सितंबर में सिलेक्शन होना तय है। physical date लगभग बीस से पच्चीस सितंबर के बीच में रहेगा। चलिए आपको बिना देरी किए चलिए दिखा देते हैं आपको ऑफिशियल नोटिस। दोस्तों सी एस बी सी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके वहां पे क्लियर हो जाएगा कि आपका ऑफिशियल नोटिस में क्या दिया गया है। तो दोस्तों अभी टाइम हो रहा है आठ बज के पच्चीस मिनट। दोस्तों आप लोग को बता दूं कि आज मंडे है, छः सितंबर है। आज रिजल्ट आने का लगभग लगभग बहुत चांस है, क्योंकि दोस्तों कल जो ऑफिशियल ट्वीट आया था उसमें भी क्लियर हो गया था कि रिजल्ट आपका इसी वीक आएगा। दोस्तों क्योंकि आज छः सितंबर है और ऑफिशियल नोटिस भी यहाँ से आप लोग बहुत आसानी से रिजल्ट चेक कर सकते हैं। दोस्तों क्योंकि आपका जो ड्राइवर constable का bihar police का उसका सिलेक्शन होना तय है, क्योंकि दोस्तों उसका रिजल्ट भी आ गया और physical date भी जारी हो गया। अब बच गया bihar police result, क्योंकि दोस्तों bihar police result लास्ट है, क्योंकि bihar police के जितना भी सर्विस है सभी का रिजल्ट जारी कर दिया है। बिहार फायर सर्विस होम, आपका Bihar home guard, ex excise constable, forest department, transport department, दोस्तों जितना भी आपका bihar police में सर्विस आता है सभी का रिजल्ट जारी कर दिया और बच गया अब bihar police का। दोस्तों आज लगभग तय है bihar police का रिजल्ट, और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you so much all everyone, thank you.